Hello friend, welcome back my channel kids and world mummy. So friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चों को जो है बादाम कब, कैसे और कितना और इसके फायदे और कितनी एज से जो है बच्चों को आप बादाम दे सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि बादाम आखिर है क्या। बादाम में जो है विटामिन ई हो गया, विटामिन्स हो गया, इसमें मैग्नीशियम मिनरल्स हो गया और इसमें साथ ही जो है इसमें क्या होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो बच्चों के लिए हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और साथ ही जो है अगर आप ये सारे पोषक तत्व अगर लेना चाहते हैं ना तो बादाम को जो है आप पूरी रात भिगो दीजिए पानी में, then उसके बाद जो है सुबह उसका पेस्ट बनाकर बच्चों को जो है खिला सकते हैं और आप भी जो है इजी तरीके से खा सकते हैं। तो ये आपको सारे मिनरल्स हो गया या पोषक तत्व हो गया बादाम से आपको इस तरीके से भरपूर मात्रा में मिलते हैं। अब जानते हैं कि कब से और कितने और कितनी एज में जो है बच्चों को आप बादाम दे सकते हैं। आपको क्या करना है, बच्चों को जो है आपका बच्चा आठ से नौ महीने के बाद से जो है आप बच्चों को बादाम इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज का जरूर ध्यान देना है, जब भी आप कुछ नई चीज बच्चों को जो है ट्राई करते हैं ना तो आप उसको थोड़े अमाउंट में दीजिए और बच्चों को देखिए कि कोई एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं हो रहा है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है तो आप जो है उसको धीरे धीरे जो है इंट्रोड्यूस करवाइए। अगर कोई एलर्जी वगैरह कोई प्रॉब्लम होती है तो आप उस चीज को जो है वहीं पर जो है स्टॉप कर सकते हैं। ये चीज आप जरूर ध्यान दीजिए। अगला कि आप जो है बच्चों को पेस्ट बनाकर दे सकते हैं, पाउडर बनाकर दे सकते हैं। अगर आप खाने के थ्रू देने, देना चाहते हैं तो आप दलिया या ओट्स वगैरह या जो भी मीठी चीज आप बच्चों को खिलाते हैं तो उसमें जो है बादाम का पाउडर ऐड कर सकते हैं। अगर आप ऐसे नहीं खिलाना चाहते हैं तो बच्चों को जो है दूध में डालकर जरूर जरूर खिलाइए। और साथ ही जो है आप अगर आपका बच्चा दो से तीन साल का है तो आप जो है उसको तीन या चार बादाम जो है डेली खिला सकते हैं। इसके कोई भी मतलब ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप स्टार्टिंग फेज है तो आप उसको धीरे धीरे और एक सही रूटीन में ला सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि बच्चों को जो है बादाम क्यों खिलाया जाता है, क्या इसके फायदे होते हैं। सबसे पहला फायदा है इसमें क्या होता है, बच्चों का मानसिक विकास जो है बहुत अच्छी तरीके से होता है। तो इसीलिए हमेशा बोला जाता है कि बच्चों की तेज बुद्धि यानी बच्चों को ज्यादा देर तक याद रहे उसके लिए जो है बच्चों को बचपन से जो है बादाम खिलाने की कोशिश करनी चाहिए। आपको इसीलिए करनी चाहिए क्योंकि इसमें जो है ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो बच्चों के मानसिक विकास के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। सेकंड चीज है बच्चों की हड्डियां हो गई और बच्चों का दांतों का विकास जो है बहुत अच्छी तरीके से होता है क्योंकि इसमें कैल्शियम की मात्रा जो है बहुत अच्छी मात्रा में होती है। थर्ड है कि बच्चों का जो है ना कब्ज की प्रॉब्लम, यानी बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको कॉन्स्टिपेशन, कब्ज की प्रॉब्लम रहती है। अगर आप डेली बच्चों को बादाम खिलाएंगे वो तो उससे क्या होगा, बच्चों की कब्ज वाली प्रॉब्लम जो है सॉर्ट आउट होगी। और इसीलिए क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा जो है बहुत अच्छी होती है, जो बच्चों की बॉडी के लिए जो है बहुत अच्छी खासी होती है। अगला, इसमें जो है एनीमिया, बच्चों कई बच्चे होते हैं कि जिनको खून की कमी होती है, तो आप जो है उनको डेली बादाम खिलाइए, हीमोग्लोबिन का जो लेवल होता है ना बहुत अच्छा हो जाएगा और बच्चों को जो है एनीमिया वाली जो शिकायत हो रही है वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। अगर आप बच्चों को डेली बादाम खिलाएंगे, एक रूटीन बना लेंगे ना, तो इससे क्या होगा, बच्चे की बॉडी जो है बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहती है। बहुत सारे आजकल के ऐसे बच्चे हैं कि मेरे पैरों में दर्द हो गया है, थोड़ा सा चल रहे हैं पैरों में दर्द है, थोड़ा सा चल रहे हैं मैं थक गया, मैं थक गई, ये चीजें जो है बच्चा, हर बच्चा जो है आजकल बोल रहा है। अगर गर्मियों का सीजन है थोड़ी क्वांटिटी कम कर दीजिए, अगर जाड़ों का सीजन है तो थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, बट गर्मी, जाड़ों, बरसात ऐसा कोई ऐसा मौसम नहीं है जब आप बच्चों को जो है बादाम खिला सकते हैं। अगर आपको लगता है कि थोड़ी गर्मी हो रही है तो थोड़ी क्वांटिटी को आप जो है थोड़ा कम कर दीजिए दाने वगैरह। अगर थोड़ा सर्दी है, बच्चे को सर्दी जुकाम लगने का डर है, तो आप जो है थोड़े दाने बढ़ा दीजिए बादाम के। तो मेरा मानना है कि पूरे साल भर आप बच्चों को जो है बादाम खिला सकते हैं, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और फ्रेंड्स, I hope जो है आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे एक ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो लेकर के, तब तक के लिए बाय बाय।